सु हेक्रेस्ट वैलकम बैक्टरबर चनल तो गाईस हम लोग आ चुके एक और न्यूफरेस बूटीकर साथ एंड यहां पर देख सकते हैं कि हम लोग जो है आज एक न्यू एकाउंट के साथ आ चुके है ठीक है यह अकाउंट जो है मेरे फ्रेंड के एकाउंट है और यहां पर देख सकते हैं टाउनल 15 जो है कोई मतलब दिक्कत बात ही नहीं यहां पर देख सकते हैं कि हम लोग इवेंट ट्रॉप्स का यूज करेंगे एंड अभी साथ कुछी दिन बचे हुए हैं औक तो दो या तीन दिन बचे हुए होंगे और इसके बाद जो यह इवेंट ठूप्स खतम हो जाएंगे तो इसी आर्मिक साथ हम लोग कर लेते हैं तो यहांपर देख सकते हैं हमारे ट्रॉपी यहां पर एक बार आप लोग देख सकते हैं कि बस एक एटक करेंगे और उसके बाद जो है हम लोग लेजेंड विग पे हिट कर जाएंगा तो चलिए फटाफट से सर्च कर लेते हैं यहां पर लगा दिया सर्चिंग थोड़ा से यहां पर क्लाउडिंग होगा क्योंकि आप लोगों को पता ही है टाइटन वन पे हैं हम लोग अभी एंड रेजेंड विग आके सही हो गया है क्लाउडिंग का एकदम सीनी खतम हो गया नहीं तो घंटो घंटो क्लाउडिंग होता था अम आले मतले बापको मास डिगे अच्छा बट अभी सही है सब कुछ फिक्स कर दिया गया है एंड खिल्दी में मजा आता है नहीं तो यह करते हैं इस पर अटाक एंड सबसे पहला प्लानिंग क्या रहाएगा इस आर्मी में तो देखिए सबसे पहले हम लोग को यह एडिफेंस निकालने पड़ेंगे तो मैं यह सेट का निकाल देता हूं पहले तो यहां पर पर टीन डाला यह दिखिए डिफेंस के साथ यहां यहां पर आप देखिए सबसे निकल गया तो यहां लोग को अच्छी बात है एंड इधर भी डाल देते हैं चल जो यहां पर डाल दिया मैंने तीन और अब जो है यहां पर देखिए सीटी पर यह नीचे की साइड में तो हम लोग इधर से अटैक को स्टार्ट करते हैं सारे सारी यहां पर लावा लून को ड्रॉप कर देंगे पीछे से बाई हम लोग ग्रेंड वार्डन के साथ यहां पर हम लोग इस्टोंस जैमर के यूज करें क्योंकि हमारे यहां पर यहां पर टीएच तक आराम से चले जाएंगे सारे ट्रूप्स तो यहां पर देख सकते हैं संनन गत्ली आराम से आप लूच यहां पर बीटे को और करता हैं क। यहां पर झाल परनिफेंज के रहे लोंट अरom नषर में पर यहां पर बेस तो काफी क्लियर हो चुका है अभी हम लोग हीरोस को ड्रॉप करेंगे तो यहां पर सबसे पहले कि वाल ब्रिकर को मैंने ड्रॉप कर दिया पीछे सब बैंग और यह हमारी क्वेन भी आचुकी है तो अब हम लोग यहां पर थोड़ा सा वेट करेंगे उसके बाद हम आप यहां से ब्रॉप करेंगे ठीक है तो थोड़ा से वेट कर लेते हैं यहां पर देख सकते हैं यहां से आसी ब्रॉप कर दिये ताकि मैं चाहता हूं कि आर्ची इधर जो मल्टी टार्गेट इंफर्नो टावर यह वगरा है यह सब को निकालते जाए फिरोस साइड से वा यहां पर जो वाड़न स्टैच्व है हिट करने वी लगता हमारी आर्सी को बट चलिए हमने यहां पर टैप कर दिया तो अब टार्गेट नहीं कर पाएगा और यहां पर देख सकते हैं कि इधर लाबा दूनने वी किलियर कर दिया है एदर हिरोस ने किलियर कर चुका है और हम लोग जो है अब फटाफट से भाई लेजेंड वीग में साइन अप करेंगे ठीक है तो यहां पर देख सकते हम लोग जो है लेजेंड वीग में गाईज हिट कर चुके हैं और 5018 ट्रॉफी हमारे पास अभी करेंट भी हो जुग है चलो बहुत बहुत करते हैं यहां पर चलो यह फटावर्ट से साइन अफ करते भाई लेजेंड वीग पर एंड यहां पर सैन अफ कर दिया हमने तो यहां पर बेस सर्फेट कर देता हूं ने तो बही इसी बेस रहेगा तो मैं धोके चल जाहेगा तो यहां पर यही बीस को लगा देता हूं तो यह रिंग बेस को मैंने सेट कर दिया और यहां पर CC में भाई मैं यूज कर रहा हूँ अभी यह लेक्ट्रो टाइटन एक इंफरनो ड्राइगन और तीन अर्चर्स तो चलो इसको हमने सेट कर दिया तो भाई अब हम लोग वापस से जय सिरी राम बला बेस को लगा देते हैं यहां पर और अब यहां पर तीस मिनिट का टाइम लगेगा तब तक थोड़ा सा मैं इसको इसकीप करता हूँ और मिलता हूँ बाई बेसे के साथ तो हमें बस चारी बेस मिले हैं और चल यह देखते ह है कैसा-कैसे बेसे है तो यह देखे बाई सबसे पहला बेस आ चुका है है एंड यह देखे वे डिफेंसेस कापि रू है तो चलो हटाओ इसको skip करता हूँ मैं आराम से यह बेस जो 3 star हो जाएंगे आप लोगों को पता ही है तो next base देखते हैं तो अब करते हैं next attack यहाँ पर 3 attack बचे वे तो यहाँ पर हमने पीछले बेस पे भी 3 star निकाल दिया था अभी दो अटेक्स पचे वे और यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने दोनों 3 star निकाल दिया दोनों easy bases आये थे तो हाट बैस मिलेगा तब आप लोगों को दिखाऊंगा तब ज्यादा मजा आएगा वाई तो यहाँ पर देख सकते हैं कि अब हम लोग करते हैं अटैक पे लगा देते हैं यहाँ पर कदिया हमने अटैक पर दबा दिया है और यहाँ पर ओके तो भाई बेस तो यहाँ पर भी लोगों डिफेंसे से अराम से बाई यह बेस भी 3 star होगा हाला कि इस बंदी का सेंदी जो है काफी बढ़िया दिख रहा देख सकते हैं अर्चर टावर भी निकल चुके एक हमारा स्वीपर भी निकल गया तो बहुत अच्छा बात है अब जो है हम लोगों ने थोड़ा सा गलत यहां पर जैप करते हैं चलो कोई नहीं हम लोगों को उधर वाला नहीं वेना चाहिए था तो चलिए आब हम लोग इ क्वाटनिं को टैप करके यहान पर हमने लाबा लौन्स एटार बगराँ में टार्गेट ओंगे रहीं और एक यहां पर इंविज वर टावर ता तो इनוजब हो जाता तो दिक्कत हो चकता था हमारा ता नहीं मिकल पाता तो यहां पर चलिए अब बिस वर वह शुआ हम को डिप्लेमेंट करना है तो हम तो हिरोज को इदर से ड्रॉप कर देते हैं और इदर देख सकते हैं कि लाबा दून इदर किलिगर करते वे जा रहा है तो सही है और थोड़ा सा चल इदर से कुछ ट्रॉप डाल दिया मैंने और अब जो है यहां पर हिरोज नीची के और आ रह सब्सक्राइब कर दिया था इसने तो अभी देखते हैं अभी कुछी दिन है तो यूज कर लेते हैं और देखते हैं कितना पूजिंग हो पाता है हमारे साथ तो हम लोग तो पूरी ट्राइक करेंगे भाई कि इस सीजन 6,000 हम लोग हीट करवा दें तो यहां पर देखते कि यहां पर हमने आलसी को भी ड्रॉप कर दिया और यहां पर बेज जो है आराम से त्री स्टार हो जगा विदाउट एनी दिक्कन चलिए हो जुगा है तो तीन अटैक था था तीनों अटैक हमने त्री स्टार निकाल दिया एक लास्ट टैक करते हैं आई होप इस टाइम अब तकड़ा बेस मिल जाए टाउनों 15 का तो अच्छा रहेगा आपको दिखाने में मज़ा आएगा अच्छा तो गाई हमने कर दिया है सर्च और देखते हैं कैसा बेस मिलता है तो ओके भाई अब जाके सही बेस आया है और यहां पर देख सकते हैं टाउनों 15 जो है मैक्स बेस मिल चुक है हमें अब मतलब मैक्स बेस आना चालू हो चुके है तो अब होगा भाई असली टांडव अब मचेगा तो चलिए बाई देखते हैं इस बेस पर प्लैनिंग करते हैं स्वीपर के प्रविशन पर में देख लेता हो ओके अप्वार्ड और डाउन्वर्ड साइड म भी आ चुका है और यहां पर अर्चा टार भी आ चुका है तो यहां से भी देख सकते हैं अर्चाट और यहां से बीच्छे साइड से यहां से अब हम लोग यहां पर यूज करते के भाई लाबाव उनको ड्रॉप करना था कि ब्लैक एर माइन होगा तो ट्रिगर हो जाएग काrif मखने हैं तो हुआ थोड़े सा वेट कर लेते हैं अब हम दोग यहां पर वाडставля को भी टैब कर दी हैं अब यहँआ पर हम तो कर देते हैं रेज चल और सही है अब ईहां पर जैप को बीज़ करने हैं निकाल है बनाव से क्लिट निकल गया आडव हम लोग इधर से हीरोस को यहां से अंदर डाल देंगे तो यहां पर सबसे पहरे तुब ब्रेक कर दिया मैंने वीचे जबाई यहां पर किंग एंड क्वीन को भी सब्सक्राइब डाल देख चलो सही है और अभी बहुत सारे पॉप्स है जो कि लावा उनसे फूटने बाद निकलिया है तो यहां पर अब जो पॉप्स भी मरने बाद है क्योंकि यहां पर यह मल्टी टार्गेट इंफर्णो के चपेट में आ रहे हैं तो चलो कोई दी करने थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और यहां पर हमने कीग को टैप करके यहां पर देख सकते की आराम से भाई हेड एंटर अब इसीव भी डिफेंसे से टार्गेट ना हो पाए और अराम से देख सकते की ओपनेंट का की को जो टार्गेट कर दिया गया है और यहां पर हमने आलसी की अविट को भी टैप कर दिया क्योंकि मल्टी टार्गेट इंफर्णो टावर जो हमारे हिरोस के बार्बरियंस को कर रहते हैं पहर भी रोष्ट रोष्ट कर रहे थे तो इसी महम प्लेट ऑर यहां पर आराम से ये भएवारीश ब्लिफी भाई 搞 यहाँ पर तीन जो बेस हैं इजी बेस मिलाता यहाँ तो बहुत सही तो गाईस यहाँ पर हमने चारो आटेक्स को कमप्वेट कर दिया है अब देखते हैं हमारा डिफेंस कैसा कर पाता है कि नहीं तो गाईस आज के विए बस हम दोग इतना रखते हैं और चल्दी मिलेंगे से इस तरह के और भी न्यू विडिएस के साथ तक तक जबाई जय हिंद।